दोस्तों, आपको बता दूं, आंध्र प्रदेश की सरकार ने न्यू electronic पॉलिसी को green signal दे दिया है और इस पॉलिसी के तहत इनका सबसे बड़ा टारगेट ये होगा कि 2024 तक आंध्र प्रदेश यानी कि एपी को वर्ल्ड क्लास लेवल का electronic इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार करना है। अब ये पॉलिसी इन्होंने अप्रूव की है, इसमें ये world class electronic manufacturing infrastructure तैयार करेंगे, साथ में ही ईओडीबी यानी कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को भी ज़्यादा सुधारेंगे। वैसे करंटली की अभी बात करें तो जो इंडिया का करंटली manufacturing sector है, इसका साइज है लगभग 104 बिलियन डॉलर। उम्मीद है कि इसको 2025 तक 400 बिलियन डॉलर तक लेके जाना, जिसमें कि एपी गवर्नमेंट यानी कि आंध्र प्रदेश की गवर्नमेंट इस न्यू पॉलिसी के तहत काफी सारे ग्रीनफील्ड मैन्युफैक्चरिंग हब्स को तैयार करना चाहती है, ताकि इनका भी मार्केट शेयर काफी तेजी से बढ़ जाए, जो कि आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट ने काफी अच्छा सोचा है। वैसे यहाँ पर सबसे अच्छी बात यह है कि इनका पड़ोसी राज्य यानी कि तमिलनाडु, ये भी अपने आप को एक electronic HUB बनाना चाहता है, इनका भी टारगेट काफी अच्छा है। अब बात करी जाए इनकी तो इनके टारगेट को देखते हुए अंदाजा लगाया जा सकता है कि इंडिया से जो भी गुड्स का एक्सपोर्ट होगा 2025 तक, तो इसमें इनका 25% तक का कंट्रीब्यूशन होगा लगभग। अब यहाँ तमिलनाडु की अगर बात करें तो इन्होंने इतने अच्छे तरीके से काम किया है कि जितनी भी कंपनीज विदेशों से आ रही हैं तो मोस्टली वो तमिलनाडु में ही अपना प्रोडक्शन करना चाहती हैं। अब जैसा कि दोनों ही स्टेट्स में काफी कंपटीशन है इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग HUB बनने का, देखना यह है कि अब इनकी पॉलिसीज कैसे काम करती हैं। जैसा कि आंध्र प्रदेश की सरकार ने green signal दे ही दिया है, तो अब इससे ये world class green field electronics manufacturing cluster develop करेंगे इन कड़प्पा डिस्ट्रिक्ट। यहाँ गवर्नमेंट भी चाहती है कि वर्ल्ड क्लास मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर बना के 39,000 जॉब अपॉर्चुनिटीज जनरेट करी जाएं एंड मोस्टली ये फेवरेबल होगा वुमेन्स के लिए। वैसे देखा जाए तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी इसमें काफी हेल्प करी है लोकल मैन्युफैक्चरर्स की अपनी pli scheme से। दोस्तों आपको बता दूं, पीएलआई का मतलब होता है प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव। तो अब जैसा कि pli scheme से लोकल मैन्युफैक्चरर्स की काफी हेल्प करी है गवर्नमेंट ने, जिससे कि इंडिया की लोकल मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी काफी ग्रो कर रही है, जिसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है सैमसंग की फैक्ट्री। इवन सैमसंग ने तो डिस्प्ले पैनल्स को भी बनाना स्टार्ट कर दिया है। और जैसा कि अदर इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो सोलर पैनल्स या फिर इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स की, मतलब कहने का यह है कि आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु दोनों ही अच्छा ग्रो कर रहे हैं, जिसमें कि इनको सपोर्ट मिल रहा है pli scheme का। तो कहने का मतलब ये है कि तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश दोनों ही इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग की बैकबोन है इंडिया की।